दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप हैं sir Sudhir sir. Sudhir sir government certified animal health worker हैं और अ, सबसे पहले सुधीर सर का हम बहुत ही वार्म welcome करते हैं कि सुधीर सर एक से एक नई जानकारियों के लिए biharstory media पे स्पेशल समय निकालते हैं। सर बहुत बहुत thanks.
आपका भी धन्यवाद पवन जी कि जो हम जागरूकता अभियान चलाते हैं, किसान लोगों को जागरूक करते रहते हैं, उसमें आपका मीडिया हमें सहयोग देती है। नहीं तो पहले हम बिना मीडिया के जब काम करते थे, गांव-गांव घूमते रहते थे, लेकिन मीडिया के युग में मीडिया को अपनाए, उसमें आपका भी चैनल का बहुमूल्य योगदान रहता है, इसलिए एक बार फिर thanks.
जी। जी, बहुत सारे सर सवाल होते हैं, कमेंट्स में आते हैं, मैसेज में आते हैं, सोनू जी को आते हैं और एक संग्रह बन जाता है। फिर आपसे ऐसे ही जगहों पे मुलाकात होती है, आप जहाँ तहाँ जो आप विजिट करते रहते हैं वहाँ पे ही आपको अ, पकड़ के हम कुछ सवालों का जवाब ढूंढने का काम करते हैं। एक ऐसा ही कुछ सवाल बहुत सारे हमारे किसानों ने उठाया और बहुत दिन से सोच रहा था और आज संजोग से इनके Goat Farm पे यहाँ ट्रेनिंग सेशन चल रही थी और सर से रिक्वेस्ट किया कि उस पर मैं बात करूँ, तो सर से आज हम बात करेंगे। अ, ये सवाल ये था सर कि बहुत सारे फार्मर्स की ये आई है कि बकरियां जो हैं कुछ भी खा लेती हैं, मतलब अ, कभी मट्टी चाटने लगती हैं उनके बच्चे, कभी-कभी तो मूत्र वगैरह भी अ, वो चाटती हैं। ये मतलब जो चीज़ नहीं खाना चाहिए वो चीज़ भी वो जाके खाने पीने लगती हैं। तो इस चीज़ से वो बड़ा तकलीफ होता है लोगों को जो बकरी पाल रहे हैं, उनको समझ में नहीं आता कि कैसे रोके, ये क्या है?
बहुत बहुत शुक्रिया पवन जी कि आपके पास इस टाइप के क्वेश्चन आते रहते हैं और आप हमसे पूछते हैं, और आपको पटना में हमसे हमेशा मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि प्रत्येक मंथ दो बार ट्रेनिंग मेरा पटना में चलता है और प्रक्टिकल कराने के लिए हम सोनू जी के सेंटर पर आते हैं।
जी। जी। जी, जी। जी।
जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए आप बेझिझक आइए और मेरा मेरा जो अपना अनुभव है, मेरा जो नॉलेज है, लोगों के बीच में शेयर कीजिए ताकि कुछ लोग सुने और जागरूक हो जाएं।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सर।
जैसे आप जो अभी बताया कि बकरी कुछ भी खाने लग रही है जो कि खाने योग्य नहीं है, कपड़ा खाना, मिट्टी चाटना, पेशाब पीना, ये सब खाने लायक तो है नहीं, तो खाने लग रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक बीमारी का संकेत है।
हम्म।
ये एक बकरी अपना लक्षण दे रही है कि हमारे अंदर एक बीमारी आ चुका है और उस बीमारी को हम लोग बोलते हैं पाइका।
पाइका।
पाइका। इसमें लक्षण क्या होता है, लोग देखते हैं बकरी कपड़े में खा रही है, खा रही है तो खा रही है, लेकिन इससे फार्म को बहुत नुकसान होता है, लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं।
हम्म, हम्म।
इसका मेन कारण जाना जाए उसके बाद अपने आप मालूम चल जाएगा कि क्या नुकसान होता है।
हम्म।
ये लक्षण तभी आता है, कपड़ा खाना, मिट्टी चाटना, जब बकरी के शरीर में, चाहे वो बच्चा रहे या बड़ा रहे, विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हो जाती है, खासकर कैल्शियम और फास्फोरस की।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब भी कमी होगा तो बकरी मिट्टी चाटेगी, कपड़ा खाएगी, पेशाब में जो भी कुछ भी मिलेगा वो खा लेगी।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसका सबसे बड़ा दुष्परिणाम यानी कि गलत रिजल्ट क्या आता है, मान लीजिए कोई बड़ी बकरी है, उसके शरीर में विटामिन मिनरल्स की कमी है, वो जल्दी हीट में नहीं आएगी।
हम्म, हम्म। अरे।
हाँ, या हीट में आ गई, आप क्रॉस करा रहे हैं तो कंसीव नहीं करेगी, यानी कि बच्चा नहीं ठहर पाएगा।
हम्म।
या यदि ठहर भी गया, सपोज कीजिए हल्का भी कमी हुआ है, तो बच्चा का ग्रोथ नहीं होगा।
हम्म, हम्म।
और यदि बहुत कमी हो गया है विटामिन और मिनरल्स की, तो हो सकता है बच्चा का एबॉर्शन भी हो जाए। तो इस तरह से आपके फार्म पर बच्चा का या तो ग्रोथ नहीं होगा, या एबॉर्शन होगा, या बकरी दिन पर प्रतिदिन आपकी दुबली होती चली जाएगी।
हम्म। हम्म।
और यदि छो, छोटा बच्चा जो है, अक्सर देखा गया है कि बारह पंद्रह दिन का जैसे बच्चा होता है, दस दिन बारह दिन मान लीजिए, वो भी मिट्टी चाटने लगता है, यानी कि उसके भी शरीर में विटामिन की कमी हो गई। तो जब बच्चा के शरीर में कमी हो गया तो उसका विकास नहीं अच्छा होगा, क्योंकि जब घर का नींव कमजोर हो जाता है तो पूरा घर कमजोर हो गया।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह से आपका फार्म को नुकसान होगा। तो डिपेंड करता है कि आखिर कमी होता क्यों है विटामिन मिनरल्स की। मान लीजिए कि कोई फार्मर अपने बकरियों को खाना खूब खिला रहे हैं, खाना में हरा घास प्रतिदिन सफिशिएंट मात्रा में दे रहे हैं, या सूखा चारा भी खिला रहे हैं, कोई कमी नहीं है, फिर भी बकरी के शरीर में विटामिन मिनरल्स की कमी कैसे हो सकता है, सोचने वाली बात है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
इसका सीधा साधा संबंध जाता है कीड़ा पर। यदि बकरी के पेट में कीड़ा हो चुका है तो जो भी खाना आप दे रहे हैं बकरी को, उसका अधिकांश भाग तो कीड़ा खा जाएगा।
जी, सही बात।
तो जब कीड़ा खा जा रहा है तो जो खाना बकरी के शरीर में लगना चाहिए उसके शरीर में नहीं लग पाता है। तो फिर क्या होता है, बकरी के शरीर में विटामिन मिनरल्स की डिफिशियंसी यानी कि कमी हो जाती है, तो फिर वो मिट्टी चाटने लगती है, कपड़ा खाने लगती है।
हम्म, हम्म। हम्म। और ये बहुत कॉमन बीमारी है सर। मुझे तो आश्चर्य ये होता है कि ऐसी-ऐसी जानकारियाँ का निदान केवल मतलब ये प्रश्न मैं आपसे उठा रहा हूँ, नहीं है कहीं।
बहुत बहुत।
ये जो आप आपने बताया कि इस तरह से, और यही है कि आपसे मुझे फ़ायदा हो जाता है कि लोगों की समस्याएं जो ग्राउंड लेवल की समस्याएं हैं वो आप तक पहुंचाता हूं। और देखिए ये चीज़ पाइका बीमारी के बारे में मुझे भी मालूम नहीं था।
तो पवन जी, पवन जी, पवन जी, इसलिए अक्सर हम लोग वीडियो में बताते भी हैं कि सिर्फ यूट्यूब देखकर बकरी पालन न कीजिए, पूरा जानकारी पाइका लग चुका है, आपको पता नहीं है, पता नहीं है।
जी। हम्म। जी। हाँ बिल्कुल पता नहीं है।
तो बड़ा बकरी को यदि आप सही खाना दे, यदि खराब खाना दीजिएगा तो ऑटोमेटिक विटामिन की कमी हो जाएगी। सही खाना दे रहे हैं और पेट में कीड़ा है तो पर भी कमी हो जाएगी।
बहुत लोग तो सर बोल देते हैं कि ना बकरी का यही स्वभाव है।
नहीं नहीं, स्वभाव ऐसा नहीं है।
<laughs> ऐसा नहीं होता है। जी।
तो यदि आप खाना सही दे रहे हैं, बिल्कुल आपको लग रहा है कि हम खाना सही दे रहे हैं, फिर भी ऐसा हो रहा है, तो उस कंडीशन में कीड़ा की दवाई चला देते हैं।
जी। हम्म। तो कैसे रोकथाम किया जाए, थोड़ा सा विशेष बात जी।
तो बता बता तो रहे हैं, यदि आपको लग रहा है कि हम खाना सही दे रहे हैं, डाइट पर एक लाख मेरा टॉपिक वीडियो चल रहा है, तो यानी कि पेट में कीड़ा है, उसमें कीड़ा की दवाई चला देते हैं।
हम्म। हम्म। जी, जी। हुँ।
कीड़ा की दवाई का जो नियम है उस पर मेरा वीडियो बन चुका है। और उसके बाद फिर मिनरल मिक्सचर का लिक्विड दीजिए या पाउडर दीजिए, दस दिन पंद्रह दिन में वो बकरी ठीक हो जाती है और जो रिजल्ट हमें मिलना चाहिए वो रिजल्ट उससे हमको मिलने लगता है।
हुँ।
तो इस तरह से करना जरूरी है, न कीजिएगा तो समस्या समझ में नहीं आएगा। अब बोलिएगा हमारे बकरी का ग्रोथ है, हमारे पास भी मैसेज आता है, ए सर हमारे बकरी के ग्रोथ नहीं हो रहा है तो बच्चा का ग्रोथ नहीं हो जाएगा, कोई दवाई खिला ना दीजिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
कोई ऐसा दवाई नहीं आता है कि खिलाने से मोटा जाएगी, नहीं तो ऐसा दवाई रहता तो चूहा को खिलाकर हम लोग हाथी बना देते हैं।
हुँ। जी, सही बात।
तो कहावत है ना कि मुस मोटा हन तो लोढ़ा हुई हन, तो ऐसा कुछ नहीं होता है।
लोढ़ा हो ना, कुछ नहीं होता।
संतुलित मैनेजमेंट जो है वो करना होता है। तो पाइका बीमारी से आपको बचाना होगा। तो बड़ा बकरी तो ये हो गया।
हुँ, हुँ।
अब प्रश्न उठता है कि छोटा बच्चा जो है दस दिन बारह दिन का है, वो क्यों मिट्टी चाट रहा है?
हुँ, हुँ। हुँ।
गांव के लोग क्या करना कर देते हैं, जैसे मिट्टी चाटना शुरू करता है ना, तो उससे बचाने के लिए गांव वाले लोग जानकारी के भाव में दूध पिलाकर टोकरी से उसको ढक देते हैं कि न ये घूमेगा और न ये मिट्टी चाटेगा।
हुँ।
ये और नुकसानदायक हो जाता है।
हुँ।
क्यों नुकसानदायक होता है? आप तो दूध पिला दिए, उसको घूमने फिरने का मौका दिए नहीं, तो दूध पचता नहीं है, या कभी कभी गैस भी बन जाता है तो बच्चा मरता है। और यदि नहीं भी मरा तो विकास क्यों नहीं हो पाता है, इस पर चर्चा करते हैं।
हुँ, हुँ। जी, जी।
उस छोटे बच्चे का होता है क्या है, जैसे ही दस दिन बारह दिन का उसको उम्र होता है तो उसका बॉडी का विकास बहुत तेज़ी से होना शुरू होता है। जिस रेशियो से उसका बॉडी का विकास होता है और जितना मात्रा में विटामिन मिनरल्स चाहिए उसको, वो दूध से पूर्ति नहीं हो पाता है, दूध से पूर्ति नहीं होता है।
हुँ, हुँ। जी।
यही कारण है कि देखिए जो अनुभवी किसान होंगे, चाहे वीडियो जो देख रहे होंगे, याद कीजिए जैसे ही बकरी का बच्चा आपका घास खाना शुरू करता है, मिट्टी चाटना बंद कर देता है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
हाँ, क्योंकि घास के माध्यम से उसको विटामिन मिनरल्स मिलना शुरू हो गया तो चाटना बंद कर देता है।
हुँ।
लेकिन वो घास खाना शुरू करता है लगभग पच्चीस छब्बीस दिन बाद, और यहाँ मिट्टी चाटना शुरू कर दिया है दस दिन पर, तो ये पंद्रह दिन तो उसके शरीर में विटामिन मिनरल्स कमी हो ना गया, हुआ कि नहीं हुआ?
हुँ। हुँ, हुँ।
तो जब विटामिन मिनरल्स से कमी हो गया तो बच्चा का शरीर शुरू में कम कमजोर पड़ गया, और जब नींव कमजोर तो मकान कमजोर
हुँ, ये तो बहुत ये गंभीर मसला है।
बिल्कुल है, इसलिए ग्रोथ अच्छा नहीं होता है। इसलिए करना क्या चाहिए, जो हम करते हैं वो बता रहे हैं।
जी।
आदमी का छोटा बच्चा का जो मल्टीविटामिन का ड्रॉप रहता है वो हम बकरिए के बच्चों को शुरू से देना शुरू कर देते हैं, मिट्टी नहीं चाटती है और विकास उसका बहुत ही अच्छा होता है।
हुँ।
तो इस तरह से पाइका बीमारी से बचा जा सकता है और फार्मिंग के सेक्टर में जो अपेक्षित रिजल्ट है उसको आप पा सकते हैं, और मैनेजमेंट अच्छा रहेगा तो बिल्कुल होगा। और सिर्फ एक लाइन ये बोल देना कि कोई दवाई बता दीजिए कि हमारी बकरी मोटा जाए, ऐसा कोई रामबाण दवाई नहीं आता है, समझ गए?
सही बात है। मुँह से मोटाई तो लोढ़ा होई। बहुत अच्छा लगा सर।
तो वीडियो तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा थोड़ा सा अपना कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और जो भी समस्या हो या तो सोनू नाथ जी के पास जो आपकी टीम में है मैसेज कीजिए या कमेंट बॉक्स में दीजिए।
जी, जी। जी, जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
टॉपिक आपका लिया जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और हमेशा मैं ये कहता हूँ कि सर की बहुत व्यस्त कार्यक्रम रहती है। सर झारखंड में ट्रेनिंग देते हैं, सर उत्तर प्रदेश में ट्रेनिंग देते हैं, बिहार में ट्रेनिंग देते हैं। तो बहुत ही व्यस्तता के कारण क्या है कि हर लोगों को जवाब दे पाना संभव नहीं है, लेकिन एक अल्टरनेट व्यवस्था है हमने करी है कि इन तक बात पहुंचाने के लिए। आप सोनू नाज़ को भी मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, अगर कोई वैसी बात है तो सर तक पहुंच जाएगी। वरना एक इंडिविजुअल सर कहाँ कहाँ लोगों को जवाब देते फिरेंगे और इस पर कभी कभी आपको गुस्सा भी आता है, लेकिन वो गुस्सा ठीक नहीं है, किसी की मजबूरी भी आप समझिए, क्योंकि जी।
देखिए, ट्रेनिंग जब क्लास चलता है उसको तो मेरा मोबाइल सफ़ा बंद रहता है, और ट्रेनिंग के बाद भी जो हमसे लोग ट्रेनिंग लिए हुए हैं, जो किसान हमसे जुड़े हुए हैं, मेरा मेन उद्देश्य रहता है कि एक बार उनके फार्म भी विजिट हम जरूर करें, ताकि जो ताकि जो हमने सिखाया वो कितना परसेंट उसको अमल कर रहे हैं, ये भी काम करना होता है हमें।
बिल्कुल। पॉसिबल नहीं है सर। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए सभी का फ़ोन रिसीव कर पाना सॉरी हमसे संभव नहीं है, इसलिए कृपया व्हाट्सअप मैसेज किया कीजिए, तो अच्छा रिजल्ट आपको भी मिलेगा, हम भी खुश रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। और अ, अ, सर की हमेशा विजिट होती है बहुत सारे अ, राज्यों में, हर ज़िले से जब गुजरते हैं तो ये ज़रूर एक बार पूछते हैं ज़रूर कि कोई एड्रेस है तो बताइए। तो आप लोग इतना कर सकते हैं कि आप मेल कर दें या फिर सोनू नाज़ को व्हाट्सएप कर दें अपना जो बकरी फार्म है, तो अगर उस रूट से सर गुजरेंगे तो हो सकता है आपके फार्म पे आकर ही आपका समस्या सुन लें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत सारे लोग कर रहे हैं।
हाँ, बहुत लोगों के पास गए भी हैं, अचानक से गए हैं, लोगों ने सोचा नहीं था। हम लोग जब भी टूर में निकलते हैं तो अचानक से पहुंचते हैं और लोग खुश हो जाते हैं कि चलो भाई। और ऐसे अ, मुश्किल होता है पर्सनली करना, लेकिन ये है कि जब उधर से हम लोग गुजरेंगे तो आपको विजिट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, जो भी नए हैं हमारे चैनल पे, आज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की जो ज्ञानवर्धक जानकारियाँ होती हैं वो सुधीर सर हमेशा दिया करते हैं और सुधीर सर ही दिया करते हैं। आप यूट्यूब उठा के देख लो, ऐसी ऐसी जानकारियाँ यूट्यूब पर सुधीर सर के अलावा कोई देता नहीं है। तो इसलिए आप फ़ायदे में रहेंगे। और ये सिर्फ आप देखिए नहीं, इस चीज़ को शेयर कीजिए, किसानों को फॉरवर्ड कीजिए, फार्मर्स को फॉरवर्ड कीजिए, ताकि लोग जागरूक बने। हमारा यही मकसद भी है। तो चलिए मिलते हैं फिर बहुत जल्द नई एपिसोड में सुधीर सर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।